हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल राधिरादे क्रोचट तो दिखिए आज हम गुपाल जी के वाली ड्रेस बनाएंगी पांच नमबर को पाल जी के हमने बनाई है बांच और छे नमबर दोनों को आ जाएगी लेकिन आप इसे हर एक नमबर में बना सकते है किसी भी गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाना चाहते है उस नंबर की वरली बना लिजी स्टार्टट करते हैं और धशुल से बना से चे बनाकर करें रखिए अरे 5 तो लिए 4 और जा करें सार्ट वारे निये पर देह सकते हे या तो मैं डिश पर हम दोंगे संगे दोंगे तो car बनाके झॉली, ने बैबी पिंक और बसंटाव Pressure बताथ करंगी। ने दाम पूंब को के साइड़ लेनाम, तो यहाँ से लोग विष्पाइब फिर भी ख्रवग् आक पाव यहाँ की mm भी खेंगाई। यहा HUं करता टमॐक, विवस्पीज यहेड़ चॉली का झातला है इसमें हमारे पास 25 डबल क्रोशे है 25 लेकिन हमने यहां पर जब जोइट किया तब हमने एक जो हमारी पहले तीन की चेन होती है इसे हमने स्किप कर दी है 24 ही यूज किये है तो खीरा बनाने के लिए एक हमने स्किप कर दिया है तो दिखे यहां से हम खीरा बनाना स्टार्ट करेंगे पहला राउंड हम इसी कलर से बना लेंगे जो हमारी चोली है वो बाद में हम एक एक राउंड अलग-अलग कलर से बनाएंगे जैसे हमने इसमें बनाया है से स्टार्ट करते हैं यहाँ पर हमने दो चेन बना ली लूप लिया इसी के अंदर हमने हाप डबल क्रोशा बनाना है ऐसे सेम प्लेस पर हाफ डबल क्रोशा फिर से लूप लिया नेक्स्ट में एक और एक दो सेम प्लेस पर दो बार हाफ डबल क्रोशा देखें दोनों चेन में दो दो बार ये दो की चेन को भी हम एक हाफ डबल क्रोशा काउंट करेंगे तो बना दिया हमने दोनों में दो दो बार हाप डबल कुरूशा अब हमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे और साथ चेन बनानी है साथ चेन बना दी अब हम लूप लेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में यहाँ पर हमने कोई भी नीचे चेन स्किप नहीं करनी है यहाँ पर नेक्स्ट वाली चेन में हाप डबल कुरूशा करना है देखे चेन हमें स्किप नहीं करनी है फिट से सेम प्लेस पर हाप डबल कुरूशा फिट से नेक्स्ट वाले में दो बार हाप डबल कुरूशा एसे दो बार बना दिया दो दो फिर से साथ बार चेन एक दो तीन चार पाँच छे और साथ साथ हमने चेन ले ली और अब फिर से नेक्स पाली चेन में दो बार हाफ डवल टोश है एसे फिर से सेम प्लेस पर फिर से आपड़ डोशन और एक चेन में दो दो बार बनाना है और दो बार इस तरह से बना करके हमें साथ चेन बनानी है देखे तो इस तरह से राउंड पूरा कम्प्लीट कर दीजे तो देखे यहाँ पर राउंड गंप्लिट होने को आया है आखरी हमारे पास दो चेन रह गई है तो यहाँ पर इसमें भी हम दो दो बार हर डबल क्रूशह बना देंगी यहाँ पर हमने चेन बना ली और अब हम इसे half double crochet बना लेंगे दोनों chain में दो दो बर ऐसे और अब हमें इसके बीच में भी साथ chain लेनी है एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे और साथ और अब हमें यहाँ पर जोइट कर देना है दिखें यहाँ पर round को जोइट करेंगे तो यह कलिया हमारी कितनी बनेगी देखें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा और बारा, टोटल बारा कलिया बनेगी हमारी 24 हमारे पास यह हमारा जो आखरी राउंड में चोली का था, वो डबल क्रोशे की चेन थी 24, तो इसके आधा करके हमारे पास 12 यह लूप आएंगे इस तरह से हमारी 12 चोटिया बनेगी देखें, यह जो हमने चेन बनाई है, इसकी हम इस तरह से चोटि बना लेंगे, ड्रेस कंप्लिट हो जाने के बाद, तो यहाँ पर अब हम राउंड को जोइट करेंगे, यह जो दो चेन हमने पहला बनाई है, इसके अंदर डाल करके स्लिप स्ट्रीच कर देंगे, ऐसे यहाँ पर स्लिप स्ट्रीच करने के बाद, अब हमें धागा चेन्ज करना है, यहाँ से हम दूसरा प्लाड डालेंगे, तो यहाँ से दिखी, इस तरह से थागे को स्टार्ट कर देंगे, ऐसे पहला लूप लिया, वहीं पर डाल करके फिर से एक बार स्लिप स्ट्रीच कर देंगे, इसी चेन में डाल करके ऐसे, और अब पिंक धागे को थोड़ा सा खिच लेंगे, और इस धागे को भी खिच लेंगे पिंक धागा हमें यहीं पर छोड़ देना है क्योंकि जब इसके बाद राउंड बनेगा तब यहीं से वापस से वही धागा स्टार्ट हो जाएगा अब हमें डबल क्रोश्या बनाना है तो तीन तीन चेन बनाएंगे देखे तीन चेन बना ली अब नेक्स्ट वाले के उपर डबल क्रोश्या चार के उपर चार ही बनाने हैं फिर हम बढ़ाएंगे इसके बाद वाली जब रो आएंगी तब हम बढ़ाएंगे देखे ऐसे चार हाफ डबल क्रोश्या था तो चार के उपर हमने चार ही बना दिये और अब हम फिर से अब हमने आठ आठ चेन बनानी है हर एक राउंड में सिर्फ पहली रो में ही हमने साथ हम बनाये ऑफ हम 8 हाट चेन बनाएंगे 3 4 5 6 7 उर 8 आठ बना लिया लूप लिया और पहले डबल क्रोश्य के ऊपर डाल करके दबल क्रोश्य की चेन में डालना है हमें इसे इससे डबल क्रोश्या बना लेंगे चार के उपर चार बार डबल कुरूशन बना लिया फिर से आंट चेन एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ और आठ आठ बार चेन कर ली फिर से जैसे हम पहले बनाते थे इसी तरह से 4 के उपर 4, डबल कुरूशन बनाना है सिर्फ हमने पहली रो में ही हाप-डबल कुरूशन किये है ईसे तो ऐसे ही हमारी दूसरी रो कंप्लिट होगी देखे आठ चेन और चार के उपर 4, दबल कप्लिट कर दीजिए तो दिखे राउंट कम्प्लिट हो गया और अब हम यहाँ पर चोईट कर देंगे आखरी में भी हमने चेन बना ली है आठवार और यह जो हमने पहले शुरू में तीन चेन ली थी इसकी पहली चेन में डाल करके स्लिप स्टीच से यहाँ से ही धागा चेन्ज कर लेंगे तीन चेन बनाएंगे 1,2,3 और नेक्स्ट वाले में डबल टूशा और अब हमें बढाने है जो हमारे चार डबल टूशे थे इसके उपर अब हमें पांच कर देने है ऐसे 4 के उपर 4 बना दिया 3 की चेन को एक डबल टूश्य कान उट करेंगे यहां पर हम 5 बा बनाएंगे ऐसे फिर से 8 चेन 1 2 3 4 5 6 7 और 8 फिर से 4 के उपर 5 बार डबल टूश्य एक दो तीन चार और ये पाँच वाई यहाँ पर और अगर यहाँ पर आपको बनाना अगर मुश्किल लगता है तो यहाँ पर आखरी वाले के अंदर दो भी बना सकते हैं सेम चेन में दो बना लीजे तो देखी चार के उपर पाँच बन गया फिर से आट चेन बना लेंगी तो ऐसे ही हमारा राउंट कंप्लिट होगा देखी पहले हमारे 4-4 अप डबल क्रोशे थे इसके उपर 4-4 डबल क्रोशे अब हमने पाँच डबल क्रोशा कर दिया तो इसके बाद की रो में 6 करेंगे फिर 7 करेंगे इसी तरह से आप हमें continue करना है तो देखिए 8 chain बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8 फिर से 4 के उपर 5 बर double two तो ऐसे ही round को complete कर देना है 2, 3, 4 देखिए अब हमारा 5 बर 4 के उपर 5 बर बना देंगे इसी तरह से आप round को complete कर दीजे तो देखिए round complete होने को आया है 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8 8 chain बना ली और यहाँ पर जो 3 chain बनाए थी इसकी तीसरी वाली chain में डाल करके धागा चेंज कर देंगे और इस थागे से slip stitch कर देंगे ऐसे तो यहाँ से फिट से round हमारा इवाला पिंक हो जाएगा 1, 2, 3 और फिट से अब हमारे पांच के उपर 6 बन जाएंगे देखे 2, 3, 4, 5, और यह छे अब हमें एक एक बढ़ा देना है पांच के उपर 6 छे बन जाएंगे देखे यह तो आप यहाँ पर आखरी में भी दो बना सकते हैं अगर यहाँ पर आपको मुश्किल लगता है बनाना फिर से आणट चेन 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 फिर से यहाँ पर जो हमारा डबल क्रोशा है इसके उपर 5 के उपर 6 कर देंगे 1 2 3 4 5 और इसी के अंदर डाल करके बना देंगे देखे इस तरह से आखरी वाले में दो भी बना सकते हैं या तो यहाँ पर चेन में भी डबल क्रोशा बना सकते हैं जैसा आपको ठीक लगें तो 6-6 बना दिये और इसके बाद 7 आएगा इसके बाद 8 आएगा तो ऐसे ही हमारी पूरी रो कम्पलीट होगी देखे हमने इसमें कितनी रो बनाई है हाप डबल क्रोशे की हम साथ में गिनेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 रो हमने बनाई है इसके बाद किनारी बनाई है तो टोटल किनारी वाली रो को भी साथ में गिन करके 10 हो गए है तो इसका 10 रो बनाने से डायमेटर कितना है वो भी मैं आपको बता दू तो देखे 8.5 इंच में से थोड़ा सा काम है तो आप जितना भी घेरा रखना चाहते है उतना आप रख सकते है इसा नहीं इतना ही घेरा रखे है तो चलिए इससे कंपलिट करके दिखाती हूँ देखे इसी तरह से हमें बढाते जाना है और ऐसे ही हमारी ड्रेस पूरी कंपलिट होगी है इस बार हमारे 6-6 है अगली रो में 7 होगे फिर 8 फिर 9 इसी तरह से हम बनाते जाने है तो देखे हमने 8 राउंड कंपलिट कर दिये है इसमें हमने 9 राउंड बनाया है देखे यहाँ एक दो तीन चार पांच छे साथ आट और 9 आप डबल प्रोश्री के राउंड से गिनेंगे तो और यहाँ पर हमने 8 बनाये है एक दो तीन चार पांच छे साथ और 8 तो इसमें आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते है आप चाहे उतनी रो बना सकते है इसमें हमने एक रो कम बनाई है तो अब हम किनारी वाली रो बनाएंगे तो चले बनाना स्टार्ट करते है तो इसी कलर से हम किनारी बना देंगे जो हमने आखरी राउंड बनाया है उसी कलर से तो अब हमने यहाँ पर 8 चेन बना देनी है चेन हमने कम ज़्यादा कहीं पर भी नहीं की है हर वक्त हमें 8 ही चेन बनानी है तो यहाँ पर अब हम आंट चेन बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ और आंट आंट चेन बना ली अब हम यहाँ पर यह जो हमारी पहली चेन है इसके अंदर स्लिप स्वीच से च्वाइट कर देंगे तो राउंड कंपलिट हो गया और यह पिंग धागा है इसे हम साथ ले लेंगे इसे पहले हम इसकी चोटी बना लेंगे दिखे यह जो हमने आठ आट चेन बनाई है इसमें हम पहले इस तरह से पिंग वाला उठाएंगे इसके नीचे से इस वाले को निकाल देंगे इसे निकाल दिया फिर इसको रखेंगे और इसके नीचे से इसे निकाल देंगे इसे फिर इसमें क्रूशा डाला और इसके अंदर से इसे निकाल दिया इसे तो इस तरह से हमें इसकी चोटी बना लेनी है पहले तो ऐसे आख्री बार तो ये बन गया और अब हम यहाँ पर भी देखे फिर से एक बार देख लेज़ों पहला वाला पेंख हमने उठाया इसके नीचे से इसको निकाल देंगे फिर इसके अंदर क्रूश्या डर लेंगे फिर से इसके निकाल देंगे इसके अंदर से फिर से इसमें क्रूश्य डालेंगे इसे करके निकाल देंगे इसे एक दूसरे के अंदर से हमें निकाल देना है इसे इसे ऐसे अब हमारा आखरी वाला ऐसे तो इस तरह से सारा हम बना लेंगे दिखिए अच्छे से खेरा हमारा दिखता है और अब हम यहां से दिखिए जैसे जैसे हम किनारी बनाती जाएंगे वेसे वेसे शुरू में हम इसकी चोटी बनाते जाएंगे तो यहां पर से हमें यह हमारे आखरी राउंड में तीन, तीन शे और चार दस दस बार हमारा डबल प्रोश्या है तो इसके अंदर से दिखे पहला, दूसरा, तीसरा, चोथा और पांच बा तो छटी वाली चेन में डाल करके हम इस तरह से दिखे यहाँ पर से डबल प्रोश्या बनाएगे डबल प्रोश्या थोड़ा सा लंबा बनाना है आँ में ऐसे, एक बनाया, फिर से लूप लिया फिर से दूसरा फिर से तीसरा ती, चार पांच छे साथ और यह आँठ आँठ बार हमने डबल प्रोश्या बना दिया और अब हम यहाँ पर यह जो हमारा पहला यहाँ पर का डबल प्रोश्या है इसके अंदर स्लिप स्टीच से चॉइट कर देंगे ऐसे, फिर लूप लेंगे और इस लूप के अंदर हमें देखे, आखरी वाला जो लूप है हमारा इसके अंदर हमें डबल प्रोश्या बनाने है लूप लिया, यहाँ पर हमने स्लिप स्टीच किया फिर इस तरह से इसके अंदर हमें डबल प्रोश्या बनाने है एक, दू, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, और ये पंदरा, इसके अंदर हमने पंदरा बार बना दिया, दिखिए, और अब हम यहाँ पर, ये जो हमारा पहला यहाँ पर, डबल क्रूश्या है, यहाँ पर पहला, इसकी चेन में डाल करके, स्लिप स्टीच से जोइट कर देंगे, ऐसे, इसे जोइट कर दिया, फिट से लूप लिया, फिर एक, दो, तीन, और चार, यहाँ पर हमने एक में तो बना दिया, स्लिप स्टीच, फिर एक, दो, तीन, और चार, चोथी वाली चेन में इस तरह से डबल प्रूश्यां बना देंगे, एक बनाया, दो, तीन, चार, पांच, छे, ते, साथ, ओर यह, आठ, आठ बार हमने यहाँ पर डबल प्रूश्यां बना दिया, अब जो पहला डबल प्रूश्यां है, हो हमारा यहाँ पर, इसके अंदर स्लिप स्टीच से च्वाइट कर देंगे, फिर से लूप लेंगे, और इसके अंदर, हमें पंदरा बार डबल क्रूर्शे बनाने है इसी के अंदर एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आत, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, और ये पंदरा, पंदरा बार हमने इसके अंदर डबल क्रूर्शे बना दिये, अब जो हमारा पहला डबल क्रूर्शा है इस साइड, इसके अंदर डाल करके slip stitch कर देंगे ऐसे तो यह हम इसी तरह से बनाते जाएंगे और फिर से इसके बाद के जो हमारे यह वाली काली है इसके ओपर इस तरह की double crochet आँट बारा हम बना देंगे ऐसे यहाँ पर तो अगर आपको ऐसा लगेगा कि यहाँ पर हमारा beach वाला अगर हम जादा घुमा करके जो हम बनाते हैं वो वाला triple crochet भी आँट बार बना सकते हैं अगर आपकी बड़ी ट्रेस है और दोनों के बीच में ज्यादा gap है तो यहाँ पर आप triple crochet बना दीजे और अगर बहुत छोटी ट्रेस है तो आप half double crochet भी यहाँ पर बना सकते हैं और इसे भी बड़ी ट्रेस है और यहाँ पर ज्यादा double crochet है तो आप इस तरह का दो बार भी बना सकते हैं इसके हम दो बार बना लिजे साथ साथ का चोटा चोटा दो बना दीजे तो भी चलेगा फिर इसके बाद इस वाले के अंदर चोटी के अंदर बना लिजे तो ऐसे भी आप छोटी और बड़ी ट्रेस में किनारी बना सकते हैं तो चले round complete करके दिखाते हैं तो दिखिए round complete हो गया है और आखरी में हमने 15 बार double crochet बना लिए है 15 बार और अब हम इसे round joint कर देंगे देखिए यहाँ पर हमने start किया था इसका जो यहाँ पर double crochet है इस वाले double crochet के अंदर डाल करके slip stitch से round को joint कर देंगे और फिर थोड़ा सा थागा लंबा रख करके तो डिखिए hour लगा देंगे और फिर इस ठागे को needle में फिरो करके Cheese लगानी है इसलिए तो दोनों धरगे की हम पीछे नोउट लगादेंगे देखिए यह वाला pink वाला भी है और यह वाला भी तो अब हम इस हमने संट करना। अगर चाहिए तो साफ देइकॉरेट भी कर सकते हैं अपने हिसाफ से मैंने देखी इसमें स्टॉल लगाये हैं एentin दिखाती हूं इलिए तरह से हमने स्टॉन लगाये हैं तो मुंने लगाосकते हैं सिर्फ यहां पटि में लगना चाहिए तो भी लगा ढ़ा सकते हैं और दवनों में चाहें तो भी लगा सकते हैं मेरे पास इस तरह के स्टॉबन थे तो वह हमने लगा दिए है इसमें ग्लू की मदद से चीपका दिए है वह ग्लू की मदद लगाया है लिए वाला तो आपको गीन सबसी गर सकते हैं तो आशा करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद दाया होगा시죠 प्रेस किजिए ताकि मैं जब भी कोई निया विडियो डालू तो इसका नोटिफिटेशं आपको सबसे पहले मिले झाल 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 झाल